प्रभास साउथ इंडस्ट्री के एक जाने माने अभिनेता हैं, जिन्हें आज पूरे भारत में किसी पहचान की जरूरत नहीं है। उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री को एक से बढ़कर एक फिल्में देकर खुद को सिनेमा में एक बड़े मुकाम तक पहुंचाया है। लेकिन बाहुबली के बाद से तो फैंस ने उनका नाम ही बाहुबली रख दिया है, तभी तो पूरा इंडिया उन्हें बाहुबली के नाम से जानता है। वैसे दोस्तों, यूं तो आप सुपरस्टार प्रभास के बारे में बहुत कुछ जानते होंगे, लेकिन आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको प्रभास की पर्सनल लाइफ से लेकर प्रोफेशनल लाइफ के बारे में बताने वाले हैं। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं सुपरस्टार प्रभास के बारे में तो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक। साउथ के सुपरस्टार प्रभास का जन्म 23 अक्टूबर साल 1979 को मद्रास, तमिलनाडु में फिल्म निर्माता उप्पलपति सूर्य नारायण राजू और शिव कुमारी के घर हुआ था। प्रभास का पूरा नाम उप्पलपति वेंकट सूर्य नारायण प्रभास राजू है। उन्होंने अपने इंटर की शिक्षा नालंदा कॉलेज हैदराबाद से पूरी की। आपको जानकर हैरानी होगी कि फिल्मी बैकग्राउंड से होने के बावजूद प्रभास फिल्मों में कभी भी काम करना नहीं चाहते थे। वो खाने के बहुत शौकीन थे, इसलिए वो होटल बिजनेस में जाना चाहते थे। अब सवाल ये है कि प्रभास फिल्मों में आए कैसे? दरअसल प्रभास के चाचा एक फिल्म बना रहे थे और फिल्म की कहानी का किरदार प्रभास के रियल लाइफ किरदार से काफी हद तक मिलता था। इस किरदार को देखने के बाद उनके चाचा ने उनसे कहा कि तुम्हें भी फिल्मों में काम करना चाहिए। इससे पहले प्रभास फिल्मों में नहीं आना चाहते थे, लेकिन चाचा के समझाने के बाद वो फिल्मों में आ गए। प्रभास ने साल 2002 में आई फिल्म ईश्वर से डेब्यू किया था। उनकी पहली फिल्म सक्सेसफुल साल 2004 में आई वर्षम थी और एस एस राजमौली की छत्रपति ने उन्हें लोगों का चहेता बना दिया। इसके बाद प्रभास ने कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखा, जिसके चलते प्रभास ने कई और फिल्मों में काम किया, जिनमें पौर्णमी, योगी, मुन्ना, बिल्ला और एक निरंजन जैसी कई बेहतरीन फिल्में शामिल हैं। इनमें से कई फिल्में हिट रहीं तो कहीं फ्लॉप रहीं। प्रभास ने बहुत सारी फिल्में की, लेकिन जिस फिल्म ने उनको पैन इंडिया स्टार बनाया वो थी बाहुबली। ये फिल्म 2015 में रिलीज हुई थी। इस फिल्म को प्रभास ने अपने करियर के 5 साल दिए थे। ये वो दौर था जब एक्टर को कई बड़ी फिल्मों के ऑफर्स भी आए, पर उन्होंने सभी ऑफर्स को ठुकरा दिया। रिलीज के बाद ये फिल्म उनके करियर की सबसे बड़ी हिट साबित हुई। लेकिन इस फिल्म में काम करते वक्त प्रभास को आर्थिक तंगी का भी सामना करना पड़ा था, क्योंकि उस समय इस फिल्म के अलावा उनके पास दूसरा कोई भी सोर्स ऑफ income नहीं था। राजमौली की इस ग्रैंड प्रोजेक्ट को सक्सेसफुल बनाने के लिए प्रभास ने न जाने कितनी फिल्मों के ऑफर छोड़े। उनकी जगह कोई और एक्टर होता तो शायद इतना लंबा वक्त किसी और फिल्म को ना दे पाता, लेकिन प्रभास ने अपने करियर के 5 साल इस फिल्म को दिए और इस दौरान उन्होंने कई प्रोजेक्ट को हाथ में नहीं लिया। इसे लेकर प्रभास ने एक बार कहा भी था कि राजमौली और उनकी बाहुबली के लिए वो 5 तो क्या 7 साल भी दे सकते हैं। ये बात बहुत कम लोगों को ही पता है कि Prabhas Bollywood film action Jackson में कैमियो में नजर आए थे।
इसके बाद वो 2019 में रिलीज हुई फिल्म साहो में बतौर लीड एक्टर नजर आए थे। हालांकि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल नहीं कर पाई थी। तीन साल बाद प्रभास की फिल्म राधे श्याम रिलीज हुई थी। ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह से फ्लॉप साबित हुई थी। फिलहाल अब प्रभास अपकमिंग फिल्म आदि पुरुष में नजर आने वाले हैं, जो अगले साल जनवरी के महीने में रिलीज होगी। बात करें प्रभास की family के बारे में तो प्रभास के पिता का नाम उप्पलपति सूर्य नारायण राजू है, जो कि प्रोफेशन से फिल्म मेकर है। इनकी मां का नाम शिव कुमारी है। प्रभास का एक भाई है और एक बहन भी है, जिनका नाम प्रबोध और प्रगति है। अब बात करें प्रभास के रिलेशनशिप स्टेटस के बारे में तो आपको बता दें कि प्रभास अभी भी सिंगल है, लेकिन इनका नाम कई अभिनेत्रियों के साथ जुड़ चुका है, जिनमें अनुष्का शेट्टी और इलियाना डिक्रूज जैसी एक्ट्रेस के नाम शुमार हैं। बताते चलें कि प्रभास एक फिल्म को करने के लिए करीब 50 करोड़ रुपए चार्ज करते हैं। प्रभास ब्रांड एंडोर्समेंट के जरिए भी करोड़ों रुपए कमा लेते हैं, जिसके दम पर प्रभास ने करीब 250 करोड़ रुपए की संपत्ति अपने नाम कर ली है। प्रभास के आलीशान घर की बात करें तो प्रभास का घर हैदराबाद के जुबली हिल्स इलाके में मौजूद है, जो कि शहर का सबसे पॉश इलाका है। आपको बता दें कि जुबली हिल्स हैदराबाद के सबसे महंगे इलाकों में आता है और यहाँ बड़े सेलिब्रिटीज, जज, बिजनेसमैन और स्पोर्ट पर्सनालिटीज रहते हैं। प्रभास का घर असल में एक बहुत बड़ा सा फार्म House है। घर में मॉडर्न सुख सुविधाओं का पूरा इंतजाम है। प्रभास के घर में स्विमिंग पूल से लेकर एक शानदार जिम तक मौजूद है। बताया जाता है कि प्रभास के घर में मौजूद जिम में विदेशों में इक्विपमेंट्स लाकर लगाए गए हैं, जिनकी कीमत लगभग 1.5 करोड़ रुपए के आसपास है। वहीं प्रभास के घर में शानदार बगीचे भी हैं, जो घर को ओवरऑल लुक्स को कई गुना बढ़ा देते हैं। प्रभास के घर की कीमत आज की तारीख में सात करोड़ रुपए के आसपास है। बताते चलें कि प्रभास लग्जरी और महंगी गाड़ियों के शौकीन है, जिसके चलते प्रभास के पास Rolls Royce Phantom, Lamborghini Aventador, Jaguar XJL, Jaguar XJR, Range Rover, Autobiography, BMW seven series और मर्सिडीज बेंज एस क्लास समेत ढेरों कारें हैं, जिनकी कीमत करोड़ों में है। तो दोस्तों, ये थी साउथ सुपरस्टार प्रभास पर हमारी खास पेशकश। वेल, आपको प्रभास की कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा अच्छी लगती है, आप हमें उस फिल्म का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही फिल्म जगत से जुड़ी ऐसी और दिलचस्प बातों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।